आज बनाएंगे Mix Veg Recipe और ये जो मिक्स वेज बनेगा वो बहुत ही टेस्टी बनेगा फ्रेंड्स। बहुत कम मसालों के साथ बनती है ये सब्ज़ी। और चलिए पहले फ्रिज खोल लेते हैं और फ्रिज में जितनी भी सारी सब्ज़ी है सारी सब्ज़ी ले लेंगे। मतलब बहुत सारी सब्ज़ी लेनी है आपको और साथ में कुछ साग भी लेने हैं। तो मेरे पास यही पत्ते थे जो मेरे गार्डन में ही लगे हैं, तो मैं ले आई हूँ दो पत्ते। आप कोई भी साग ले सकते हैं, पालक का ले सकते हैं, सरसों ले सकते हैं, कोई भी साग आप ले सकते हैं। साथ में सारी सब्जी को हम थोड़े मोटे मोटे साइज में काट लेंगे और जो पेठा होता है उसको छिलके के साथ ही रखेंगे। बैंगन हो गया, गाजर हो गया, परवल हो गया, सबको काट के साफ़ कर लेंगे। और थोड़े से मैंने सोयाबीन ले लिए हैं। अब कढ़ाई में हम तेल गरम करेंगे दो चम्मच और साथ में सोयाबीन को अच्छी तरह से धोने के बाद हम उसको फ्राई कर लेंगे। फिर उसी कढ़ाई में थोड़ा सा तेल और डालेंगे और अब उसमें हम डाल देंगे एक चम्मच जीरा और एक चम्मच भर के डालेंगे पाँच फोड़ना। जो पचफोड़ना होता है वो इस सब्ज़ी में बहुत अच्छा फ्लेवर देता है, तो पचफोड़ना आपको डालना ही डालना है। और दो लाल मिर्च डाल देंगे और उसके बाद सारी सब्ज़ी जो हमारी कटी हुई है वो हम डाल देंगे। सारी सब्ज़ी को एक साथ डाल दीजिए और इसको हाई फ्लेम पे ही रखना है इस टाइम में। और हाई फ्लेम पे आपको लगभग एक मिनट तक भून लेना है, अच्छी तरह से भुनना है इसको, अच्छी तरह से चला चला के भुनना है। एक मिनट तक हाई फ्लेम पे ही भूनते रहिए इसको। जब सब्ज़ी हमारा एक मिनट भुन जाएगा अच्छे से, उसके बाद इसमें हम नमक और थोड़ी सी हल्दी डाल के इसको ढक देंगे। अब इस टाइम में हम गैस को मीडियम कर लेंगे। बीच बीच में सब्ज़ी को आपको चलाते रहना है और बीच बीच में चेक कर लेना है। इधर हम अदरक को घिस लेंगे तो एक इंच अदरक का टुकड़ा ले लेंगे और उस अदरक के टुकड़े को या तो आप पीस लें या इस तरह से कद्दूकस कर लें और उसके बाद फिर सब्ज़ी को चलाएंगे हम। तो इस टाइम तक हमारा दो से तीन बार हम चला चुके हैं और फिफ्टी परसेंट हमारा सब्ज़ी जो है वो कुक हो चुका है। तो सब्ज़ी को आप चेक कर लेंगे, उसके बाद साग को डाल देंगे। तो साग को दो बार में डालेंगे, एक बार डालेंगे, थोड़ा सा चलाएंगे और थोड़ा सा रखेंगे, फिर से हम जब एक बार चला लेंगे उसके आधे मिनट बाद फिर से बाकी का साग जो है वो डाल देंगे। तो इसमें हमें अलग अलग टाइप की सब्ज़ी मिलेगी, इसलिए इस तरह से हम डालेंगे। तो साग मेरे पास बहुत ही कम था, आपको थोड़ा सा साग ज़्यादा डालना है। उसके बाद हम अदरक डाल देंगे। अदरक डाल के फिर अच्छी तरह से चला लीजिए। फिर से थोड़ी देर के लिए इसको हम ढक देंगे और इधर हम एक मसाला तैयार करेंगे। मसाला में हम ले लेंगे साबुत धनिया, जीरा, राई, और चार से पाँच लाल मिर्च ले लेंगे, क्योंकि अभी तक हमने तीखे के लिए सब्ज़ी में कुछ भी नहीं डाला है तो चार पाँच लाल मिर्च लेके उसको सबको रोस्ट कर लेंगे। आप चाहे तो मेथी दाना वगैरह भी डाल सकते हैं तो मैंने सिंपल ही मसाले रखे हैं। अब इसको रोस्ट कर लेंगे और ठंडा होने पे इसको आप पीस लीजिए। तो मैं इसको मिक्सी में पीस लूँगी और इधर सब्ज़ी को फिर से एक बार हम चला लेंगे और ढक देंगे। सब्ज़ी को बीच बीच में चलाते रहना है आपको हल्के हाथों से और सब्ज़ी को बिल्कुल मैश नहीं करना है, बस उसको कुक कर लेना है। इधर सब्ज़ी मसाला हमारा ठंडा हो गया है, तो अब हम मसाला को पीस लेंगे। अब इस टाइम में हम हाफ़ टेबल स्पून चीनी डालेंगे ताकि हमारा सब्ज़ी का जो फ्लेवर है वो बैलेंस में आए। तो इसलिए हाफ़ टेबल स्पून चीनी डाल के उसके बाद जो मसाला हमने पीसा है वो मसाला डाल देंगे। मसाला डाल के उसके बाद हम इसमें एक से डेढ़ चम्मच सरसों का तेल कच्चा डालेंगे। तो ये लास्ट में हम डालेंगे और इस टाइम में हम गैस को हाई रख लेंगे और एक मिनट चला लेंगे सब्ज़ी को। एक मिनट चलाने के बाद पानी भी थोड़ा सा सूख जाएगा और इसको ढक देंगे। अब इसको गैस को हम बंद कर देंगे। ढक के गैस को बंद कर दीजिए और उसको चार से पाँच मिनट तक रेस्ट करने दीजिए और सब्ज़ी आपकी बनके रेडी हो गई है। आप देख सकते हैं सब्ज़ी हल्की सी ठंडी हो गई है। चार पाँच मिनट बाद मैं सब्ज़ी को खोल रही हूँ और इस तरह से सुपर टेस्टी वाली वेज सब्ज़ी बनके रेडी है, जो कि बिल्कुल भी मसाले मतलब नहीं डले हैं, बहुत कम मसालों के साथ बनाई हूँ मैं और इसमें लहसुन प्याज भी नहीं डला है। तो इसको जब भी आपको लहसुन प्याज नहीं खाना हो तब भी बना सकते हैं और इसको पूरी रोटी चावल जिसके साथ भी खाना है, ये हर एक चीज़ के साथ बहुत ही अच्छा लगता है। और इसको हम चावल के साथ सर्व कर रहे हैं। आपको जैसे भी मन हो पूरी पराठे किसी भी चीज़ के साथ आप इसको एंजॉय कर सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनता है। आपको अगर वेज रेसिपी अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर लें। और इसको स्पेशली बैंगन के साथ बनाया जाता है। बैंगन और पेठा ज़रूर होना चाहिए इसमें। और बाकी सब्ज़ी आप आलू वगैरह भी मिक्स कर सकते हैं। सब्ज़ी आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो वो सब्ज़ी रख सकते हैं। और इसको बनाइए, खाइए, एंजॉय कीजिए और फटाफट मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए।